आपने अदानी मैनेजमेंट के कमेंट्री का क्या मायने निकाला बाजार के हिसाब से?
देखिए अजय, आप स्टोरी को आगे लेते हैं या ट्रेंड को आगे समझते हैं। अब क्यों गिरा इज नॉट द पॉइंट. क्या ADANI GROUP ऑफ स्टॉक्स और गिर सकते हैं? फर्स्ट। सेकंड, एफपीओ अगर अ, नहीं सेल थ्रू होता है, अगर एफपीओ फेल हो जाता है तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा, और अगर वह सेल थ्रू या सब्सक्राइब हो जाता है तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा।
हो जाता है,
अडानी मैनेजमेंट बोल रहा है जी हम कॉन्फिडेंट हैं इशू विल गो थ्रू. और जब मैनेजमेंट इतनी कॉन्फिडेंस, इतने दमदार छाती ठोक करके बोलता है जी इशू विल सेल थ्रू, तो लगता है इशू विल सेल थ्रू.
छाती ठोक के जैसे कहीं से कंफर्ट आ रहा है,
उसके अंदर रिटेल इन्वेस्टर नहीं आएगा, आना भी नहीं चाहिए। लॉजिकल है कि भाई अगर अडानी एंटरप्राइज का स्टॉक प्राइस जो है अगर एफपीओ से 10% नीचे है तो रिटेल इन्वेस्टर को कोई लॉजिक ही नहीं आने का।
आपके लिए बनता नहीं है।
यह जो शेयर है इसके अंदर एसेट्स हैं, एसेट प्लेटफॉर्म है, इसके अंदर इंफ्रा बिजनेस है, गैस बिजनेस है, एयरपोर्ट बिजनेस है, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन बिजनेस है, तो ये लंबी अवधि के निवेशकों के लिए बहुत अच्छा है।
इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन
तो रिटेल इन्वेस्टर जो कि एक
शायद तीन से छह महीने एक साल मैक्सिमम।
आईपीओ पॉप के लिए आता है, एफपीओ के अंदर डिस्काउंट्स देख करके आता है, आई थिंक रिटेल इन्वेस्टर नहीं आएगा।
हाँ
मगर क्योंकि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने अगर कॉन्फिडेंस दिखाया तो issue will go through. If issue goes through तो आप ये बोलोगे जी ADANI GROUP ऑफ स्टॉक्स के अंदर जो हमने गिरावट देखी थी शायद वो गिरावट रुक सकती है। एक फैक्टर हुआ है। सेकंड फैक्टर है जी क्या पूरा का पूरा आज जो मार्केट है केवल इन्हीं स्टॉक्स पे ही रहेगा? जी नहीं, नतीजे आए हैं, बजट है, नतीजे आने वाले हैं, एफओएमसी है, तो market in L N T है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आने वाला है, बजट है साहब, हम बजट कैसे भूल सकते हैं, yes.
बिल्कुल सही कहा। L N T S B I बहुत बड़ा बजट है
बड़ा बजट है, तो मार्केट उन पहलू पर भी बात करेगा। तो एक बार एफपीओ अगर निकल जाता है और ADANI GROUP of stock settle हो जाते हैं, देखिए आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों स्टॉक्स प्राइसेस सेटल होंगे, और, और अगर स्टॉक प्राइसेस सेटल हो जाते हैं तो मार्केट अब आगे बढ़ेगा। मार्केट में second half of the trade में if the stocks don't fall, market will start talking about budget से क्या आ सकता है, एफओएमसी से हमें क्या उम्मीद रखनी चाहिए, एल एन टी के नतीजों से आज क्या क्यों हमें मिलता है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से हम क्या उम्मीद रखेंगे। तो हम कहते हैं ना कि this can not be the centre of universe.
बिल्कुल,
Friday को सेंटर ऑफ द यूनिवर्स हो चुका था, अब आगे बात आगे बढ़ चुकी है।
बट अब बात आगे बढ़ चुकी है।
एक।